हे स्टूडेंट्स, बच्चों अब हमारे पास टाइम है रिवीजन करने का। हमारे एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं एंड क्योंकि आप लोग प्रॉपर अटेंशन नहीं दे रहे हो तो प्लीज़ अब से, अभी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। नहीं फिर एग्ज़ाम टाइम में अगर आप चीटिंग भी करना चाहोगे तो चीटिंग के लिए भी आपको पता होना चाहिए ना कि कौन सा पार्ट कहाँ है, मैं कहाँ से question mid of the chapter कौन सी लाइन से क्वेश्चन दे दूँ। आपको कंप्लीट चैप्टर की रीडिंग इंपॉर्टेंट है उसके लिए, ठीक है। अगर आप बुक भी खोल के आंसर देखना चाहोगे तो बुक की कौन सी लाइन से मैंने वो क्वेश्चन दिया है वो तो तभी बता पाओगे ना जब एक बार पहले से रीडिंग कर रखी होगी, एक बार पहले से चीज़ें पता होंगी। तो आप चीटिंग का तो ख्याल ही हटा दीजिए मन से, अगर कुछ बच्चों के मन में हो। स्टिल जो आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उनके लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए। एंड आज हम रिवीजन करेंगे हमारे history पार्ट का। बच्चों बेसिकली आपको जो भी एक्सप्लेनेशन पार्ट था, हमारे थ्री चैप्टर्स history में हमने कवर किए हैं, the modern period, the expansion of British power, rural life during the British rule, ये थ्री चैप्टर्स, ठीक है। इनसे रिलेटेड जो भी एक्सप्लेनेशन पार्ट था वो हम वेल इनफ कर चुके हैं। और revision history एक वास्ट टॉपिक है, काफ़ी हमने चीज़ें डिस्कस की हैं, उन सारे पॉइंट्स को एक वीडियो में कवर करना इज़ नॉट पॉसिबल। तो आपकी revision के लिए सबसे बेस्ट तरीका होगा कि आप कि जो एक्सरसाइजेज़ हैं, बैक एक्सरसाइजेज चैप्टर के एंड में, उनको आप सॉल्व करते जाइए। यहाँ पे मैंने आपके लिए सॉल्व स्लाइड्स प्रेजेंट की हैं, ठीक है चिल्ड्रन। आप आराम से इसको मैं देखिए दे रही हूँ टाइम, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये सेकंड स्लाइड, थर्ड, फोर्थ, ठीक है। फोर्थ चैप्टर नहीं करना है। ये स्लाइड्स में आपके सारे क्वेश्चन आंसर्स हैं, तो आपको इधर उधर कहीं जाना भी नहीं है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे सारे आंसर्स आपके सामने हैं, लाइन टू लाइन। आप करेक्ट ऑप्शंस, ट्रू फॉल्स, ये करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। Historians have divided history into three periods. The century is generally taken as the beginning of the modern period. कौन सी century? 18th century. The dash introduced the culture of recording everything. British. The newspaper Kesari was published in Marathi. इसी वे में बच्चों जैसे फर्स्ट चैप्टर के आपने टिक द करेक्ट ऑप्शंस किए, अब सेकंड चैप्टर के टिक द करेक्ट ऑप्शंस करते हैं। When did Queen Elizabeth give a charter to the English East India Company? 1600.
Then third, second, the Nawab of Bengal asked the English East India Company to remove all the fortifications in Calcutta. कौन से नवाब ने बोला था? सिराजुद्दौला ने। Then third है the victory, the British victory at the battle of dash led Sher led Shah Alam II to grant the Diwani of Bengal, Bihar and Orissa to the English East India Company. Battle of Buxar, बहुत फेमस बैटल बच्चों हमने पढ़ी थी। The Governor General introduced the system of subsidiary alliance, Lord Wellesley. One of the four agencies that carried out day-to-day administration of the company was police. अब साथ में ही थर्ड चैप्टर के भी टिक द करेक्ट आंसर्स करेंगे। Dash were the self-sufficient before the arrival of British villages. Dash was the main source of income for British land revenue. कौन सा सिस्टम रेवेन्यू कलेक्ट करने का लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया था? परमानेंट सेटलमेंट, बहुत important children. Then land under British rule became a commodity, saleable commodity. ठीक है। Nil Darpan, a famous play was written by Dinabandhu Mitra. काफ़ी अच्छे से इसमें उन्होंने दिखाया था कैसे इंडिगो फार्मिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। तो चिल्ड्रन ये था आपका वन वर्ड, आपके टिक द करेक्ट आंसर्स। इसी वे में आपको सारे ट्रू फॉल्स कर रहे हैं, ठीक है। ट्रू फॉल्स में आई डोंट थिंक आपको इतनी दिक्कत होगी। इसके बाद शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस मस्ट है। शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस आपके लिए करना मस्ट है, क्योंकि कोई, आपके एटलीस्ट टेन मार्क्स के तो शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस आएंगे ही। इसलिए मैं आपसे बोल रही हूँ बच्चों, रीडिंग करिए, खुद से रिविजन करिए बार बार, जैसे कि एक बार अगर आपने खुद से पढ़ लिया, वीडियो देखी, that is a different thing, खुद से पढ़ लिया तो it will stay in your mind. And exam में आपको history जैसे सब्जेक्ट में जो आपने खुद से पढ़ा है, लर्न किया है, वही आपके माइंड में स्टे करेगा। तो अभी भी टाइम है, आपके एग्ज़ाम्स बहुत क्लोज हैं, मेक श्योर कि आज एक स्लॉट में बैठ के history का अब जितना भी काम है, जितने भी चैप्टर्स हैं उनको कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। इसी तरह मैं कल आपको ज्योग्राफी या आपकी पॉलिटिक्स जो है आपकी social and political life, civics, उसके चैप्टर्स की स्लाइड्स प्रोवाइड कर दूंगी, जिससे कि आपको सारी चीज़ें एक प्लेस पे मिल जाएं। थैंक यू चिल्ड्रन, मेहनत आपको करनी है तो प्रिपेयर फॉर योर एग्ज़ाम्स। एक बार आपके लिए मैं पेजेस स्लाइड कर दे रही हूँ, आप इनको देख के अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो या कुछ भी करना हो तो देख लीजिए। Thank you children.